हेलो दोस्तो स्वागे थे आपका अपने चैनल स्टूरेंट पॉइंट वीडी में तो दोस्तो अभी तक हमने HP TET की जो स्थीरीज है हमने चला ही HP TET GBT की जिसमें हम मैस सेक्षन सॉल्व कर रहे हैं उसका अभी तक हमने 2023 का दोनों पेपर जो पेपर December में November में होता है वो एक पेपर और एक पेपर जो आपका special TET हुआ था वो तक हमने कर लिया है दोजार जाकर देख सकते है आपको मारे चनल में प्लेस मिल जाएंगे चैनल को आगे चलने से पारे सब्स्क्राइब कीजिए और आपको beneficiary लग रहे हैं ये सारी वीडियो तो चलते हैं दोस्तों पहली question के ओर question क्या है 91 question if the freezing point of any gas at a sea level is 435 degree ferriate then its freezing point in Celsius देखो ये science का question है 6-7 का question है तो इसमें क्या है आपको पहले formula पता होना चाहिए का आप कैसे ferriate को Celsius में convert करते हैं तो इसका formula है Celsius is equal to 5 by 9 ferriate minus 32 इसे आप लिख लीजेगा आपने पास क्योंकि question repeat होते हैं आपके LGBT test में बहुत math section में पिछली बार के भी इसमें कम से कम 7 question है 8 question पिछली बार के जो अभी पिछे हमने test किया 2021 June वाला की 2021 में किया हमने एक paper उसमें से बहुत question इसमें है दोनों को मिला के भी काफी question repeat होते हैं दो इस formula के लिख लीजेगा आ सकता है फिर से Celsius देखो 5 by 9 अब ferriate में क्या दिया है आपका 435 minus 435 minus 32 ठीक है यह F की जगा हमने लिख दिया ferriate का जो महान दिया था हमारे पास Celsius अब क्या करोगा 259 जो आप कर लोगे खुद क्योंकि 9 से 189 इसकी गुणा करनी है बस यही करना है आपको ठीक है तो यहाद हैगा आपका minus 259 answer दोस्तों आगे बढ़ते हैं in reference of a circle the value of pi is देखो यह भी formula in the reference of a circle the value of pi होती है circumference divided by diameter answer C सीधे कोशन है कुछ कोशन सीधे होते है अगला कोशन the difference of two complementary angles is 30 degree ठीक है तो बताओ कि इन में से कौन है option में से तो पहले मैं आपको पता दू कि complementary angle क्या होते है जिनका sum जब दो कोण आपस में जुडते हैं तो उनका sum कितना ना चाहिए 90 degree होता है और supplementary होते है जब दो कोणो को दो angle को क्या है प्लस किया जाए और वो किसके बरबर आए 180 degree के बरबर है जब बना प्लस किया जाए 90 आए तो वो हते है mourning और प्लस किया जाए 180 आए तो वो हते है supplementary दोस्तों ठीक है? मुझे लगता है कि आपको पता होगा तो इस question में हमारको किसकी जूरत है complimentary angle जो होता है जब दो angle को plus किया जाए और 90 के ब्राबर आए तो देखो option में 2420 को करेंगे तो 70 आएगा 3060 को करेंगे तो 90 आगा यह हमारा हो सकता है सही answer 70 और 40 को कितना आ रहा है 110, 75 और 105 को रहा है इस पेंटाली is added to half of a number then result is triple the number is देखो आपको क्या बोल रहा है दोस्तो कि कोई number मानलो आपसे आप पहले एक number मानलो आपने x ठीक है उस number में अगर हम 45 एड करते हैं क्या उस number के आधे में 45 एड करते हैं half of number पहले आपने number मानलो x उसका half कर दो, x by 2 हो गया, उसमें 45 सेड कर दो, तो वो किसके बराबर आएगा, क्या बोर रहा है, of number, that result is triple the number, ठीक है, जब आप इन दोनों को solve करोगे, तो result क्या है आपके पास triple the number, मतलब जो आपने x माना है दोस्तो, उसका triple, तो आज़ता है, इसका triple आएगा, मतलब तीन गुना कितना आएगा, 3x, simple सा, अब क्या करोगे आप, 45 को इधर रहने दो, इसको लेजा और राइट हैंड साइड, 3x minus x by 2, ठीक है, lsim लेलो, यह आजएगा आपका 45 is equal to, 2, 6x minus x, इस तरीके से, अब क्या करोगे, 45, 5x आगया, 6x minus x को करने पर, और by, divide में आगर 2, अब इधर हो, divide में 2 है, तो equal to को परे जाएगा, तो गुना में चल जाएगा, 45 को गुना करोगे 2 से, तो क्या जाएगा, 90, यहाँ पर यह 5x है, तो यह गुना में है, एक दूसरे के, जोब यह equal to कारे, दूसरी तरफ जाता है, तो वो क्या बन जाता है, भाग में, मतलब divide में, तो 5 आगया, x, इसको काटो, तो ठारा 5, 90, ठारा, x के वाले कितने आगी, ठारा, आपसे पूछी है, अगले कोशिन की तरफ बढ़ते है, 95, तो मैं आपको पहले बता चुक हूँ, बहतर, किलोमेटर लिखो, पर आवर मतलब भाग में, ऐसे पर आवर, अब बहतर को पहले कनवर्ट करो, किलोमेटर को, बहतर किलोमेटर में कनवर्ट करने के लिए, किलोमेटर से आपको मिटर में कनवर्ट करने के लिए, एक किलोमेटर में कितने मिटर होते हैं, एक अचार, तो एक अचार से गुणा कर दो, ठीक है, अब आवर है, आवर को पहले करो, एक आवर दिया है, आपके पास, एक आवर को कनवर्ट करो, किसमें, इसका मतलब ऐसा था बहत्तर एवन आवर ऐसे तो इसको आप कनवर्ट करोगे तो एक आवर से मिनट में कनवर्ट करो एक आवर में कितने मिनट होते हैं साठ मिनेट कोई साठ से काहले सब्सक्राइब। तो अचाली साइव सब्सक्राइब में 18 minute में 20 seconds होते है। तो 10फ में 2000 सबसे च्माइब और प्रिंज में कुछ नहीं करना सिंपल सा question है इन में सबसे ज्यादा largest value किसकी है देखो मैं ऐसे ही उता देता हूँ कि मुझे देखने में पता लग जा रहा है कि किसकी होगी largest value question देखके भी 96 की ठीक है sorry D की समझाई बात क्यूं मैं ऐसे क्यूं बोल रहा हूँ कि यह होगा देखो 32 दो D है बहती जब आप क्या करोगे इसके नीचे है 0.05 मैंने बोला कि point को हटाने के लिए जितने अंक उसके आगे होते हैं उतने भाग में ले जाते है उतने 0 हम तो इस त जाओ चल जाएगा उपर भाग में ठीक है देखो जब आब इसे काटोगे पांट उनीच दस डीस तो यह आ गया है छेसो चालीस आ गया छेसो चालीस देखो सिंपल सा अगर आप इसको सॉल्व करोगे देखो यह तो पहले ही उपर छोटा नंबर है और पहले छोटा नंबर इसको भाग कर रहे हैं बड़े नंबर से 50 बहुत बड़ा नंबर है इससे तो नॉर्मल सी बात है कि जो शब्द अंक आएगा वो बहुत ही छोटा आएगा ठीक है जो हम किसी छोटे अंकों को बहुत बड़े अंक से भाग करते हैं तो नंबर बहुत छोटा आता है उसी तर बहुत हो सकता है इस में बहुत एसके मुकाबले इस में बहुत फरक है इससे बढ़ा नंबर होगा प्रुंत चलो भांग करके इस इसे भी बता देता हूं, 3.20, 0.05, देखो, 10 न उतार दो, दोनों में, 32, इसका 10 न उतार होगे, तो 10 से गुणा हो जाएगा, नीचे, 5 इसको उपर गुणा हो जाएगा, 100 से, 10 से, 10 कट गया, तो 5 से, देखो, 32 काट होगे, तो कितना आएगा, पांचा, पांचा, पांची, प in the ratio of, देखो, supplementary angle मैंने पताया था, कि जब 2 कोणों का योग, 180 हो, ठीक है, अगर मानलो, angle 1 और angle 2 का योग कितना हो, 180 हो, ठीक है, तो उसे बोलते है, supplementary angle, देखो, यहाँ पर ratio में दिया है, तो मैंने आपको पहले बिताया है, कि ratio क्या होता है, मानलो, कि यह पहला ratio दिया है पहला angle है, मानलो, आप मानलो, कि पहला angle क्या है, एक है, ठीक है, एक x मानलो, क्योंकि value पता नहीं है, कि actual में है कितना हो, होगा इसका multiple ही, ठीक है, जो हमने x माना, उसका multiple में ही होगा, क्योंकि एक क्या है, जो actual angle है, उसका ही क्या है, सबसे छोटा रूप है, ठीक है, प्लस इसको कर दोगे 2x से ठीक है इस तरीके से कितना supplementary angle क्या होता है जिब दो कुणों का योग 180 आते लिकर दो इसको 180 के बराबर ठीक है 3x is equal to 180x की value जाएगा 60 ठीक है 60 तो हमने पहला angle क्या माना था ratio वाला 1x और इसमें पूछा है कि biggest angle निकालो तो 1x और 2x में बड़ा कौन सा है 2x बड़ा है तो biggest angle कौन सा होगा 2x वाला होगा तो 2x की value भर दो इसमें 60 आगई तो यहाँ जाएगा 120 और दूसरे angle कौन सा है x की जगा भर दो x is equal to 60 तो यह दो angle आगए वसे 60 एक 120 और दोनों plus करोगे तो 1x C आएगा biggest angle पूछा है तो 120 है तो वो जाएगा C दोस्तो तो 98 question स्रेश पर स्रेट 20 kg apple add 50 और पर kg देखो 1 kg की कीमत बोल रहे हैं यह 50 और तो 20 kg कितना होगा 20 से गुणा कर दोगे दोनों तरफ तो यहाँ जाएगा 50 से गुणा करोगे 20 को तो यहाँ जाएगा 1,000 50 गुणा 20 आगया 1,000 तो 20 के जी apple का rate है 1,000 रुपे ठीक है और out of these 5% apple वर found rotten ठीक है तो 5% खराब है तो 20 का 5% निकाल दो 20 की जो kg में से 5% खराब है तो 20 20 का 5% इस तरी किस लिख सकते हैं इंदी वाले तो 20 का की गुणा लगा दो 5% जानी 100 से डिवाइड कर दो 20 पांच है 100 5 एकम 5 एक आगया कितना गए एक मतलब 20 में से कितना है 1 apple खराब 20 केजी में से 1 केजी खराब है 19 केजी बचे और उनको बेच रहे आप 60 रुपाय पर केजी में तो 19 को गुणा कर दो 60 से तो वह आजाएगा आपका टोटल कितना रुपाय के आपने बेचे तो यह आजाएगा 19 ही के 114 और 10 लगी साथ में 1140 रुपाय के आपने बेचे कितने के आपने लिए थे 1000 के लिए थे 1140 के आपने बेचे तो यह बूच रहे हैं कि कितना प्रॉफिट परसेंटेज हुआ तो 1140 से 1000 माइनस कर दो तो कितना बच जाएगा आपके पास कितना बच जाएगा दोस्तों यह बच जाएगा आपके पास एक सो चालिस तोल कितने थे, starting में कितने थे कितने kg थे, कितने रपय के थे 1000 रपय के है, तो उसको divide कर दो 1000 से, और आपको percentage निकाल लिए तो गुणा कर दो 100 से जब percentage निकालनी हो, तो गुणा कर दो 100 से, जब percentage हटानी हो और normal number में लाना हो, तो divide कर देते है वो कितना profit हुआ आपको 14% का आपको दोस्तों profit हुआ question number 98 का answer है आपका B आगे चले 25 ml of 5 liter is equal to दोखो यहाँ भी क्या है percentage निकालनी है देखो किसकी निकालनी 25 का कितना परसेंट है 25 का 25 ठीक है 5 liter को निकालना है लिटर को पहले मिली लिटर में convert कर दो एक लिटर में होते है 1000 मिली लिटर तो क्या करोगे 5 लिटर को कर दोगे 1000 से गुणा तो 5000 लिटर बन जाएगा total percentage में निकालना है तो क्या करोगे गुणा sauce ठीक है total जिसके percentage निकालनी हो उपर लिखते है जितना total होता उसको नीचे लिखते हैं और गुणा कर देते हैं 100 से 2 से 2 कट गया 55 दूना 50 एक बटा 2 आगया आपका और एक बटा 2 को क्या होता है 0.5% कितना 0.5 तो 0.5% इसका अंसर हो गया आपका B दोस्तों क्या हो गया B दोस्तों भाग करना आता है बस वो लास्ट में 1 से 2 से 1 को भाग कर दो 0.5 आजाता है ठीके दोस्तों अगले कोशिन की तोर बढ़ते हैं जो अगला कोशिन है आपका देखो कोशिन क्या बोलता है टोटल कितना है एक परिवार को कितना दिया उसने आड़ ची के आट तालीस तो यह आ गया चे पांजी तीस चे पांजी तीस तीस लिटर तेल दिया उसने एक फैंबली को ठीके बोल रहा है और तीन लिटर टो अनदर फैंबली और जो बचा 3 लिटर वो उसने जो और 3 लिटर उसने दे दिया दूसरी फैमिली को 2nd family कितना दे दिया 3 लिटर ठीके तो पूछ रहा है कि How many liter of oil does the shopkeeper need to add to the rest of the oil to make 20 liter अब देखो 80 liter तेल स्टार्टी में था और 30 प्लस 3 33 liter तेल उसने बेच दिया ठीके तुमार पास कितना तेल बचा पर तो यह निकालो 33 liter तेल उसने बेच दिया 30 liter एक फैमिली को 3 liter दूसरी फैमिली को 80 में से 33 माइनस कर दो 5 एक कितना 5 एक 15 लिटर तेल उसका बचा ठीके अब पूछ रहा है कि कितना और 15 liter में हमार को प्लस करना पड़ेगा कि हमार पास 20 liter तेल बन जाए तो देखो simple सी बात है 20 बनाने के लिए हमार को इसमें 5 और प्लस करना पड़ेगा यही question था कि कितना प्लस करना पड़ेगा और बचे तेल में कि मारको 20 लिटर तेल हमारा बन जाए तो 5 लिटर और प्लस करना पड़ेगा जिसका आंसर होगा आपका B क्या होगा B ठीके दोस्तों आगे बढ़ते हैं area of semicircle of radius 4R मैंने आपको semicircle का area बूछ रहा है semicircle के area का formula ठीके दोस्तों पías य्समैं डिया है इसके रेडियस कितना कितना दिया ए लेडियस मारे पास युदिवीन ठीके तो ष्ञ रेडियस धीआ थीक है स्छिे और इसमें क्या है मारे पास का आर दिया है question में जो बार पास r दिया है वो दिया है 4 r reduce दिया है 4 r तो डालोगे pi r की जगा 4 r डालो तो 4 r 4 r का square 2 pi 4 का square की तो तो है 16 r square by 2, 2 से 8 कट गया तो 8 बच गया आपके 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 आप pi r square क्या आपके 8 pi r square answer c अगले question की तरफ the number the number 2, 4, 9, 6, 3, 6 is completely divided by देखो ये completely किन तीन number से divide हो जाता है इसके लिए अब आपको सबसे भाग नहीं करना पड़ेगा अगर आपको divisible rule आते हैं तो हो जाएगा जैसे कि पहले हम पहला option में check करते है 2 देखो 2 का divisible rule बोलता है कि जब 2 का last number है अगर वो even है अगर इसका last number even है तो वो 2 से divide हो जाएगा देखो 6 है जो even number है even मतलब sum संख्या अगर किसी number का last अंक sum संख्या में है तो वो 2 से divide हो जाएगा तो मतलब ए 2 से divide हो जाएगा 3, 3 का divisibility root बोलता है कि इन सब को sum करो जैसे कि इसमें है 2 plus 4 plus 9 plus 6 plus 3 plus 6 इन सब का plus करो और वो देखो 3 से divide हो जाएगा तो ये number भी पूरा 3 से divide हो जाएगा तो ये आ रहा है इतना करने के जूरत नहीं मैं तो यहां ही कर दूँगा 4, 3, 4, 2, 6 6, यहां भी 6 यह बना 3, 14 ठीके और 9 यह आगया आपका 27 और 3, 30 तो इनका total सब का समागय है 30 और जो 3 से यह divide हो जाता है देखो 10 आदा होता है इसका तो यह 3 से यह भी divide हो जाता है तो 3 से यह भी divide हो जाएगा 4 का divisibility root बोलता है कि last के जो दो number है वो क्या है 4 से divide होने चाहिए तो 36 होता है वो 4 से divide हो जाता है 4 ना 36 होता है तो आपका option A ही इस cancer होगा कि जो क्या है ऐसा number ऐसे number जो इस number को divide कर देते हैं the number 2, 4, 9, 6, 3, 6 is completely divisible by 2, 3, and 4 ठीक है आगे चलते हैं और इसमें देखो अगर 5 की बात करें तो 5 का last number जो 0 या 5 होना चाहिए अगर किसी number में last में 0 या 5 होता है तो वो number 5 से divide होता है पर उसमें ऐसा case नहीं बनता ठीक है तो ये वाला भी इसी तरीके से गल्थ हो जाता है ये 11 से divide नहीं होता है ये यहां गल्थ हो जाता है ठीक है और 9 का divisibility rule होता है ठीक है यहां पर 3 का भी हो जाएगा चार का भी और 9 का divisibility rule भी यही बोलता है कि number का sum करके अगर वो 9 से divide हो जाते है यहां sum आ रहा था 30 अगर ये 9 से divide हो जाता तो ये 9 से अंगपूरा डिवाइड हो जाता परंतु यहां 29 से डिवाइड नहीं होता तो ये भी नहीं था पहला इसका answer था अगला question income of RITA is 25% more than the ये question मैंने अभी कल वाले paper में विकराया था आपको ठीक है इतना easy question लगता है उतना है ने income of RITA is 25% more than the income of SITA then SITA income is less than RITA income बोल रहा है कि income जो RITA की है वो 25% जादा है SITA से तो बताओ कि SITA की income कितनी percent कम है रीता की income से अब आप बोलो कि जब RITA की income 25% जादा है तो SITA की भी 25% कम होगी परंतु ऐसा नहीं है देखो question क्या है पहले आप माल लो कि income of RITA is 25% more than the SITA तो SITA की income माल लो आप X माल ली X नहीं इसे number की formula अब आपको number के देखनी का देख तो number में लो माल लो 100 अपने से माल ले 100 पे हमने कि 100 पे है SITA की income और RITA की income क्या है RITA की income SITA की income से 50% जादा है और 100 का 25% कितना हुआ 50 हुआ 100 का 25% 25 हुआ तो 100 में जो 25 प्लस कर देंगे तो RITA की income बन जाएगी 125 बन गई अब पूछा है कि SITA income is less than RITA income SITA की income RITA की income से कितनी कम है देखो RITA की income है 125 SITA की है 100 तो इनमें difference कितना है कितनी कम है 25 कम है 25 कम है पर उन्होंने पूछा है percentage में तो देखो मैंने क्या बोला था percentage gas निकालते है जो जिसकी निकालनी है वो 25 उपर लिखती है टोटल कितना है RITA की income कितनी है 125 है तो इसकी से divide किया गुड़ा कर दिया किससे 100 से तो कि मारको किससे RITA की income से कम निकालनी है तो RITA की income divide में लेंगे 25 5 125 5 को divide करेंगे 100 से तो आएगा 20 तो कितनी कम है 20% आशे करतों दोस्तों कोशन समझ आया होगा कितनी है 20% 1 by 8 of a number is equal to देखो 2 by 5 भाग 1 बटा 20 किसी संख्या का 1 बटा 8 बराबर है 2 बटा 5 भाग 1 बटा 20 वो संख्या है देखो क्या बोल रहे है माल लो कोई संख्या माल लिए अपने खुश से x माल लो आपको इस संख्या को अब इस संख्या का 1 बटा 8 मतलब इसको divide कर दो इसको गुणा कर दो 1 by 8 से या इसको गुणा कर दो 1 by 8 से तो इसका x by 8 ठीक है इसी किसी चंग्या का x by 8 बराबर है किसके बराबर है इसके तो इनको solve करो 2 बटा 5 भाग 1 बटा 20 इस तरी किसे लिख सकते हैं 2 बटा 5 ऐसी रहेगा जो भाग में नीचे है ये पल्ट जाएगी पुरी संखे और ये गुणा में जाएगी तो ये जाएगी गुणा 20 बटा 1 इस तर्म हम इस तरी किसे लिख सकते हैं पांच ओक पांच ओक के 20, 4, 4 दूनी 8 4 दूनी 8 ठीक है ये कितना आगया और बाद 8 तो इनका क्या बोलने का मतलब है कि जो x बटा 8 है किसी x बटा 8 है वो किसके बराबर है 8 के बराबर है तो 8 को इस तरफ को ले जाओ तो x की वैलू किया आगी 64 तो वो नमबर क्या है आपके बास वो नमबर हमने माना था x और x की वैलू किया आगी 64 दोस्तों किया आगी 64 इंटरस्ट ओन 12,000 एड़ रेट आफ 10% पर एनम फॉर वन मन्थ ही देखो प्रिंश्पल इमाउंट कितना है मतलव मूल धन कितना है 12,000 रेट आफ 10% रेट कितना है दर कितनी दी है रेट हिंदी वाले अपने पास रिखतर हो हाथ में रेट कितना है 10 कॉपी में पर एनम साल की बात कर रहा है रेट 10% लग रहा है पर एनम तो यह पूछ रहें कि वन मन्थ का कितना है होगा देखो जो टाइम है वह हम कैसे लिखेंगे हम कर देंगे किसको वन मन्थ, वन मन्थ, वन बाइ ट्वाइलम ठीक है क्यूंकि हमारे को एक साल पर एनम बोल रहा है और हमें निकालना है सिरफ वन मन्थ का, तो हम क्या करेंगे साल में बारा महीन होते हैं ठीक है और हमें निकालना एक मन्थ, तो हमने वन बाइ ट्वाइलम हिस्सा कर दिया, मतलब हमें एक बटा बारा हिस्से का निकालना है, किसका निकालना है एक बटा बारा हिस्सा, समय कितना है एक बटा बारा हिस्सा, ठीक है अब आपको formula simple interest का लगाना है इसमें simple सा है simple interest क्या है principle into rate into time upon 100 ठीक है, simple interest निकाना लाव है तो principle amount कितना है 12,000 rate कितना है, 10, time कितना है 1 बटा, 12, भाग कर देंगे 100 से, ठीक है तो दोस्तों, यह इस तरीक के साथ आएगा क्या आगा आगा आपका 12,000 into 10 into 1 by 12 गुणा 100 इसको आप इस तरीक के साथ लेख सकते हैं 12,000 गुणा 10 एक अधियावने 12, ठीक है एए या, मिट किया हो इससे 12,000 10 गुणा 1 100 अपोन ट्राइल क्योंकि यह इस तरीक के साम लिख सकते हैं से इससे यह काट दिया, इससे यह काट दिया ठीक है, 12 से इसको काट दिया 12 एकम 12 यह आगे 100 कितना आगे 100 तो दोस्तों इसका अंसर होगा आपका आंसर, 105 का होगा आपका 100 कितना one month में कितना interest लगेगा इस पर one month पे इस पर लगेगा interest simple interest सौर रुप है ठीक है दोस्तो आशा करता हूँ आपको दोस्तो समझ आ रहा होगा अगर आपका अभी तक समझ आ रहा है तो ब्लीज चैनल को सबस्क्राइब कीज़े लाइक कीज़े शेर कीज़े और थोड़ी दिक्कत आ रही है तो दुबारा देखिए ठीक है थोड़ा दुबारा देखिए और जिनको slow लग रहा हो फास्ट देखिए जिनको फास्ट लग रहा है थोड़ा स्लोर स्पील करके देख लिजी आगे जलते हैं कोश्चन नमबर 106 10 men and देखो फिर से repeated question अभी मैंने कल वाले पेपर में कराया था 12 men और 12 women complete one job in 10 days in how many days 5 men and 6 women together will complete the job देखो पहली बात 10 men और 12 women है 10 men and 12 women नहीं है 10 आदमी या 12 औरते या और नहीं मतलब अगर 10 men एक काम को करते हैं 10 men 10 आदमी एक काम को करते हैं तो वो 10 men वो कितने के दिनों में कर रहे हैं 10 days में कर रहे हैं और उसी काम को अगर 12 12 women कितने दिन में करते हैं 10 day में ठीक है 10 दिन में करते हैं और 12 मूमेन भी उसकाम को 10 दिन में करते हैं, ठीक है, अलग ज़र करें अगर इनमें पूछा कि पूछा है कि how many days 5 men and 6 women together will complete the job अगर 5 आदमी और 6 women कठे करते हैं उसकाम को, तो कितने दिन में वो काम करेंगे, ये पूछा है तो इसके लिए मैंने आपको कल बताया था आज फिर से पता देता हूँ कि फार्मूला आपको पता होना चाहिए वरक का वरक efficiency into time ठीक है वरक is equal to efficiency ठीक है efficiency into time ये फार्मूला पता होना चाहिए तो अब आपको पहली बात देखो complete one work one job बोल रहे है तो वरक इसकी जगा लिख दो one time कितना है 10 दे ठीक है 10 दी हमार को efficiency निकाल लिए पहले अलग अलग निकाल लिए पड़ेगी man और man की पहले एक आदमी की efficiency निकालो ठीक है तो 10 man ठीक है तो efficiency निकाल लिए को कैसे इस formula को थोड़ा convert करो efficiency is equal to अब इस time को क्या करोगे आप work के निचे ले जाओगे तो work into work divided by time तो यह बन गया क्वास efficiency का formula इसी से ही ठीक है efficiency कितनी है efficiency निकाल लिए आपको efficiency work work कितना एक काम करना है ठीक है और कितने time में करना है दोस्तों कितने time में करना है 10 दिन में करना है कितने दिन में करना है 10 दिन में करना है ठीक है दोस्तों यह आई efficiency इसकी एक मैन की कितनों की आई एक मैन की एक मैन की ने efficiency आई यह 10 आदमियों की ठीक है कितनों की आई 10 आदमियों की क्या करेंगे अब वन बाई 10 इदर चल जाएगा इसके नीचे तो यह जाएगा 1 by 100 1 by 100 तो 10 आदमियों की efficiency कितनी आगई 10 आदमियों की efficiency कितनी आगई Sorry, एक आदमियों की efficiency कितनी आगई 1 by 100 ठीक है, यह efficiency कितनी आदमियों की थी 10 आदमियों की efficiency थी, 1 by 10 ठीक है, एक आदमी की efficiency निकाले के लिए हमने क्या कर दिया, जो 10 था, उसको हम गुणा में लेके तो यागी 1 by 100, ठीक है, अब बात करते हैं, हमार पास man की efficiency यागी 1 by 100, कितने हो की, एक man की efficiency, हमार को क्या बोला है, 5 man, तो 5 man की efficiency निकाल दो इदर से, 5 से गुणा कर दो इसको, 5 man और 5 कुणा कर दो, दोनों तरफ तो आगे, 5 by 100, इसको कार दे तो आगी, 1 by 20, तो 5 man की efficiency आगे हो, एक बास 20, अब उसी तरह देखो, repeated फिर से, woman की निकाल होगे, तो मैंने efficiency का formula क्या बता है था आपको, work divide by time, तो, हमने efficiency कितने की निकाल लिए है, कितने woman की निकाल लिए है, वारब woman की efficiency निकाल लिए हमारको, work कितना है, work कितना है, एक time कितना है, time कितना है, 10 दिन, ठीक है, अब देखो, woman इधरी रहने दो, 1 woman, तो 1, 10 गुणा में चल जाएगा, तो या जागा 12, तो या जागा 120, क्या जागा, एक woman की efficiency आगी, 1 by 120, ठीक है, अब question में बोला हमारको, 6 woman, 6 woman, तो हम क्या करेंगे, 6 का कुण यहां से भी कर देंगे, उस तरह भी कर देंगे, ठीक है, 6 दुनी 12, इसकी भी आगी efficiency, 120, 6 woman की efficiency भी आगी 120, और 6 man की efficiency, 5 man की efficiency में बास कितना है थी, वो भी आई थी, 1 by 20, ठीक है, तो अब आगे क्या पुच्छा है, 7 में काम करेंगे, तो इनकी 7 में efficiency निकाल दो, 5 woman और 6 man और 5 woman की, तो 5 man की efficiency आई थी, 1 by 20, और 6 woman की efficiency आई थी, 1 by 20, इनको प्लस किया, तो यहां गया 2 by 20, ठीक है, 2 by 20, कट कर दिया, तो यहां गया 1 बटा 10, तो total efficiency इनकी कितने हागी सब की, 11 की 11 लोगों की, 5 man और 6 woman की efficiency आगी, 1 by 10, अब पूच है कि यह काम कितने दिन, खुद साथ, एक साथ काम कितने दिनों में कर लेंगे, कितने दिनों में कर लेंगे, तुमार को निकाल दा है time, ठीक है, तो efficiency, sorry, work क्या फ़र्म था, work is equal to efficiency into time, time को इधर ही रहने दो, ठीक है, efficiency को ले जाओ work की नीचे, work divided by efficiency, ठीक है, एक efficiency की आई थी सब की, 1 by 10, ठीक है, अब देखो, इसको आप क्या कर सकते है, उपर convert कर, इसको 1 by 10 है, आप इसको पल्ट के कैसे ले सकते हो, 1 into 10 by 1, तो यह क्या जाएगा, 10, क्या जाएगा आपका answer, 10, तो 10 days में वो काम करेंगे, आशर करता हूं दोस्तों, question समझ आया होगा, अगले question की तर 10 की पावर 20, और 10 की पावर 2, ठीक है, प्लस 10 की पावर 20, और इसको लिख सकते हैं, 10 की पावर 0, और किसी की पावर 0 होती है, तो वो 1 बन जाता है, तो हम इसे इस तरीक से लिख सकते हैं, divide में 10 की पावर 20, अब देखो, उपर से आप 10 की पावर 20, इधर भी है, 10 की पावर ले लिया, उपर बज गया 10 की पावर 2, और प्लस में 10 की पावर 0. Divide 10 की पावर 20, इससे ये काटते हूँ, 10 की पावर 20 काट गया, तो ये आग看 10 की कितना होता है? 100 प्लस 10 की अगर 10 कि किसी की पावर 0 हो तुब 1 जाता है 1 तो यह जाता है इस त्रीक से तो यह आगे दोनों को प्लस करेंगे तो 101 कितना आगे दोस्तो 101 C आंसर अगला कोशन देखो दोस्तों ए भी रिपीटिट कोशन और फिर से 2.001 भाग 0.003 दोस्तों अगर आपने मेरी पिछली वीडियो देखी तो इसका आंसर आप खुद बताओगे इसका आंसर आप खुद बताओगे यार आपको अभी तक मेरे जितना बेन पढ़ाया अग इसका आंसर खुद बताओगे comment box पर और जिसका आंसर सही होगा उसको हाट मिल जाएगा उसके पता लग जाएगा उसका आंसर सही है दोस्तों ये वाला question solve करते हैं देखो simple सा simplification का question है इसमें कुछ नहीं करना आपको जो अब इसको mixed fraction में दिया है ये 3 by इसको तो आप इसको कैसे convert करते है simple fraction पहले मैं आपको ये बताता हूँ जैसे ये 3 base 3 है नसका इसको गुणा करोगे 3 के साथ 3 गुणा 3 और जो 2 है इससको plus कर दोग तो 3 ते हम 9 9 को plus करोगे 2 के साथ तो आजाएगा 11 ठीक है तो 11 पाई 3 ये आगए इसको इस तरह से convert करते है जैसी ये अगला है 1 1 सही 1 by 2 तो 2 को गुणा करोगे 1 के साथ 2 की गुणा करोगे 1 के साथ और 1 की plus कर दोगे इस तरीके से जो गुणा करने पाएगा उसकी plus कर दोग होगे 1 के साथ और बेस हो ही रहेगा जो 2 है 2 तो 2 एकम 2 प्लस 3 3 by 2 तो इस तरीके solve करते हैं तो 3 तेमनों ये आगा आपका 11 बटा 3 प्लस 3 एकम 3 2 एकम 2 2 प्लस 3 3 by 2 ठीक है प्लस 3 by 2 माइनस ये आगा 0.875 ठीक है प्लस देखो 15 और माइनस 6 करोगे तो 9 जाएगा 9 की गुणा 8 कराथ चौण 8 ना बहत्तर तो ये आगा 72 ठीक है दोस्तों अब क्या करोगे आप इसको कर लो point में convert या इनको कर लो या इनको कर लो fraction में convert ठीक है तो मालो आपने अगर इ तो यह क्या जाएगा 11 की भाग कर तो 3 के साथ 3 तेम 9 2 ठीक है point 0 3 ठीक है ठारा तो लगवर 3.6 आ ठीक है यह कितना अगया 3.6 और इसको करोगे तो यह कितना जाएगा 1.something आ जाएगा दो यह कितना था 0.875 प्लस 72 ठीक है दोस्तों अब आप इसको कर दोगे प्लस इनको कर दोगे इन दोनों को प्लस कर दो ठीक है 3,4,6,11 तो यह आ गया 5.1 यह आ जाएगा आपके पास 0.875 ठीक है यह आ गया प्लस 72 अब इनको कर दो solve 5.1 इसको बहत्तर को प्लस कर दो कितना आ जाएगा आपकास लगभग approximately 77 77 से माइनस कर दो 0.875 77 से माइनस कर दो 0.875 ठीक है 0.875 को माइनस कर दो दोस्तों तो आपका जो आएगा ठीक है वो क्या जाएगा आपका दोस्तों वो आप खुद करेंगे यह मैं ही प्ता दूँ देखो 77 है न 0.00 मालो मेरे पास कहा था 0.875 इस तरीक है था आपने देखो यहां से क्याली हांसी ले लिए आगये को ठीक है तो यहां बन गया आपका 10 तो यहां जाएगा पांच यहां रहेगा आपका 9 तो यहां जाएगा दो यहां रहेगा आपका 9 यहां जाएगा एक पॉइंट यहां से आपने 6 बचा थे यहां पे 7 तो 7 6.125 यह question भी repeated है, maximum question देखो, पिछले ही paper से उठा दिये हैं, मैंने क्या पता है था इस question में, 25% है, मैंने क्या बहला, percent को हटाना है, तो divide कर दो 100 से, 100 से, percent हटानी अगर, उसी तरीके देखो, 57% है, तो 50 की भी हटानी है, percent तो गुना कर दो 100 से, सो है, 100 की percent भी हटानी है, तो गुना कर दो, सरी, गुना बोल रहा हूँ, भाग कर दो 100 से, ठीक है, percentage अगर दी है, और उसको percentage से हटा, उसकी percentage हटानी है, तो उसको भाग कर देंगे 100 से, percentage उतर जाती है नीचे उसके भाग में उसके divide में देखो 25 तो इसके 7 ही है गुणा 50 इस equal to पर देखो answer दी है percentage में answer दी है percentage में तो हम और percentage में convert करने के लिए हम क्या कर देते हैं गुणा कर देते हैं 100 से समझाई बात अब देखो इस 100 से यह 100 कट गया इस 100 से यह 100 कट गया इस 25 से यह 50 कट गया आप कैस का बच्चा वन बाइ 100 और एक ऐसे जितने point जितनी दर्शलब जितने जितने जिरो नीचे उतने के आगे उतने अंग होने चाहिए तो कितनी दो जिरो है तो 0.01 आपका आँसर आ गया किदन 0.01 परसेंट सी आंसर एक सो वन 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 कोश्चिन 111 कोश्चिन अच्छा एक पैरामिटर दिया है किसी रेक्टेंगल का पैरामिटर है 40 उसकी लेंथ लेंथ अफ़ रेक्टेंगल इस 4 मिटर फोर मिटर लेस देन 5 ताम आप इस ब्रेट देखो उसकी अगर चोड़ाई है ठीक है वो कितनी है लेंथ अफ़ रेक्टेंगल इस 4 ताम लेस देन 5 ताम है इस ब्रेट मालो हमने माली खुझ से माली कि उसकी चोड़ाई एक्स है ठीक है तो इसकी लेंथ कितनी ही इन्होंने क्या बता बोला है कि उसकी लेंथ क्या होगी आयत की लंबाई उसकी चोड़ाई के 5 गुना से 4 मिटर कम है ठीक है मलब चोड़ाई का 5 गुना ये चोड़ाई है एक्स इसका 5 गुना कर दो तो 5 गुना कर दो एक्स को तो 5 एक्स आ गया 5 गुनी से 4 मिटर कम 5 एक्स में 4 माइनस कर दो 4 मिटर कम हो जाएगी इतनी इसकी लेंथ आ गई ठीक है ते पूछ रहे हैं कि लेंथ पताओ लेंथ नंबर में बताओ ये तो हमने एसे हमने एक्वेशन फॉर्म कर दिया अब नंबर में बताओ लेंथ कितनी है तो पेरामिटर का फॉर्मूला क्या होता है मैं आपको बताया है कि जो रेक्टेंगल का पेरामिटर होता हो उसका फॉर्मूला प्लस ब्रेंथ मतलब लंबाई पलस चोड़ाई ठीक है तो ठीक को लेलो से, ठीक है, तुम्हार पास क्या आ गया, 2, 5, x, minus 4, plus, x, is equal to, 40, तो, इसको solve करेंगे, 5, x, plus x, आ गया, 6, x, minus 4, 40, देखों, यहां, और यहां से, 2 common लेलो, ठीक है, यहां, चलो, जिसे, simply solve करते हैं, 2 की गुणा कर दो अंदर, 6 दोनी, 12, x, 4 की गुणा कर दो अंदर, 4 दोनी, 8, 40, 12, x, minus 8 है, इसको परिली तरफ ले जाओ, तो, यह, इधर, plus में आ जाएगा, plus 8, और यह आ जाएगा, 48, अब यह गुणा में, 12, x के साथ, यह चल जाएगा, भाग में, 48 by 12, 12, 12, 12, 12, 12, 12, 14, 12, 14, 14, x की वेली कितनी आगे, आपकास, 4 आगे दोस्तों, ठीके, हमारा वुच्छा, इसकी लेंद कितनी, और हमने लेंद क्या बोली थी, हमने जो चड़ाई मानी थी, हमने जो चड़ाई मानी थी, वो मानी थी, x, और जो लंबाई मानी थी, वो मानी थी हमने कितनी 5x-4 x के वह लिए 4 आगई बुट कर दो तो b मार पास कितना आगए 4 और length कितनी आगई 5x के जगा 4 भर दो minus 4 तो 5 चौका 20 minus 4 कितना आगए 16 meter कितना आगए 16 meter एंसर आगे चलते हैं देखो इसके लिए आपको पता होने चाहिए speed का formula speed मतलब गति का formula क्या होता है distance मतलब दूरी दूरी और time मतलब समय तो distance upon time हमार पास दिया है car covered distance of 120 km in 4 आपर तो हमार पास distance कितना दिया है 120 km time कितना दिया है 4 आपर तो इससे यहाँ से इंगी speed निकाल दो 120 divided by 4 put कर दिया formula 4 तेंबार तो इसके speed आगे 30 km पर आपर अब देखो दूसरी किवेशन किया speed of the car is increased how much should be the speed of the car be increased to cover the same distance in 3 hour देखो इसमें भी क्या है distance तो इसमें 120 ही है same distance बोला है ठीक है same दूरी बोली है distance तो इसमें भी उतना ही है और समय कितना बोल रहे है 3 घंटे समय कितना बोल रहे है कि 3 घंटे ही दगने चाहिए अब देखो हमारी speed कितनी होनी चाहिए वो पूछना है कि मारी speed कितनी होने चाहिए तो speed का formula distance upon time ठीक है distance upon time distance क्या आपके पास 120 time क्या है 3 इसको काटो 3-4 के बारा यह आ गया 40 km पर hour कितना गया 40 km आवर तो यह पूछे है कि हमने कितनी speed बढ़ाई पहले मारी speed थी 30 km अब हो गई 40 km पर थी घंटा तो हमने कितनी speed increase की उसी distance को 3 घंटे में पूरा करने के लिए 10 km क्योंकि minus करो 40 और 30 दस आ गया तो 10 km पर hour a answer अगले इत कोशन के तरब बढ़ते हैं यह भी repeated question है दोस्तों range of data मैंने पताया था आपको कि सबसे छोटा नमबर होगा जो आपका 4 यह सबसे छोटा सबसे नमबर है और सबसे बड़ा नमबर है ठारा सबसे छोटा नमबर है 6, 17, 18 13, 21 और 14, 4 सबसे छोटा नमबर है आपका इसमें 4 और सबसे बड़ा नमबर है 21 ठीक है रेंज क्या होती है दोस्तों रेंज होती है जो सबसे छोटा और सबसे बड़ा नंबर आपकास दिया है उसको माइनस कर दो 21 माइनस 4 कितना आगा 17 ठीक है कोशिन देखते हैं 114 दोस्तों 114 विच और फॉलिंग कैना भी थर्ड साइड अगर हम अब पास दो साइड है यह दी है फिर्स साइड कौन सी दिया आपके पास है ठारा उसका और सेकिंड साइड दिया आपके पास है 14 ठीक है अब बताओ कि इन में से थर्ड साइड कौन सी नहीं हो सकती ट्रेंगल की तो इसके दो कंडिशन होती है जिसे हम पता करते हैं पहली होती है कि जब हम मानो जो फर्स साइड बना साइड ए और साइड बी होती है इनका सम इनका सम हमेशा ग्रेटर दैन होना चाहिए इनका सम ग्रेटर होना चाहिए थर्ड साइड थर्ड साइड मालो सी है और जो इनको माइनस करेंगे दो साइडों को ए माइनस बी को जब ए माइनस बी होगा जो यह करे होने चाहिए इस स्रीक से घुटाइड जो हम क्या करेंगे माइनस करेंगे तो वह चोटी होनी चाहिए थरड्ट साइड के छोटी होने चाहिए कैसे हमार पास दिया 18 प्लस 14 18 प्लस 14 कितने आजाते हैं, 18 को 14 से प्लस करोगे तो या जागा ये 32 ठीक है, अब जो नंबर होना चाहिए मर पास है, ये 32 सब बड़ा होना चाहिए, और सारे नंबर, जो 3rd नंबर होना चाहिए मर पास हो 32 से छोटा होना चार ठीक है अब यह बोलती है थर्ड कंडिशन कि जो माइनस करने पर जो नमबर आता है थर्ड साइड उसके क्या होनी चाहिए थर्ड साइड क्या होनी चाहिए उससे बड़ी होनी चाहिए चार से बड़ा होना चाहिए नमबर ठीक है तो 12 भी 4 से बड़ा है, 8 भी 4 से बड़ा है, 21 भी 4 से बड़ा है, तो 3 चार से बड़ा नहीं है, तो यह वाली साइड नहीं हो सकती, triangle को, हमार से पूछा कि कौन सी साइड नहीं हो सकती, तो यह वाली साइड नहीं हो सकती, 3 है इसका answer, C, अगला question, 115, 225 equal to, किसके equal है 225, ratio का question ह है ठीक है कि 225 is equal to 225 होता है इसको डिवाइड कर दो पर्सेंटेज है ना पर्सेंटेज हटा दो सो सी डिवाइड कर दो तो क्या जाएगा आपका 25 ना है एक 25 पर्सेंट चौके 100 नौ बटा चार आ गया तो रेश्यो में क्या करते हैं हम ऐसे लिख सकते हैं 9 रेश्यो चार ठीक है तो इसका अंसर है equal to 904 इसका एक 25 पर्सेंट हो गया आपका यह अगला कोशन देखते हैं which of the falling number does not lie between कौन से नंबर इन दोनों के बीच लाए नहीं करता तो simple सी बात है पहले इसके बेश सेम कर दो minus 5 by 6 है 7 by 8 है इसका बेश सेम क्या करते हैं इसका जो बेश देखो इसका बेश 6 है इसका बेश 8 है इनको एक दूसरे के बेश से गुना कर दो जैसे कि 6 है इसका बेश तो इसको गुना कर दो 6 से और divide भी कर दो इसको इस देखो बेस सेम हो गए, अब हम पता लगा सकता है, अब हम उपर वाला नंबर ही देखेंगे, तो क्या आ गया है, माइनस 40, 48, और क्या गया, माइनस 42, 48, अब देखो कि इनले में से कौन सा नंबर इसके बीच लाए नहीं करता, तो अब क्या करेंगे हम, इसका भी बेस बनाने चाहिए, तो यह क्या गया, माइनस 36 बटता 48, और माइनस 42 बटता 48 के बीचे लाए करता है, ठीक है, तूब कि इसके बीच होता है, माइनस 36 बटता बेस, अब आप उपर वाले नंबर देखोगे, तो यह तो लाए करता है, यह तो उस कहां से नहीं हो सकता, नौट कि पंच चिकाव जैपि भी लाय करता है यह बड है少ऺ लेकित है नमबर भी तो यह भी नहीं होता है ठीक है अब आजाओ अब आपकुला अब इसका बेश से अम करने के कोशिश करो 12 से 24 से चार से डिवाइड भी करो चार से गुना भी कर दूसको तो 44-44 48-44-48 दो को 44-48 के बिछ लाए नहीं करता 44-48 इसके बिछ लाए नहीं करता क्योंकि माइनस 44 उसके बाद आता है माइनस 41, माइनस 42, माइनस 43 आगे आता है माइनस 40 by 48 और प्लस 42 by 48 की विचे लाई नहीं करता है तो इसका अंसर होगा C QS नमर एक सुस्तारा देखते हैं दोस्तों स्मालास 4 डिजिन नमर विचे डिविजूल बाई 14, 32 और 24 इसके लिए मैं आपको सिंपल बताता हूँ कि आपको LC म निकाल देना है 14, 32, 24 का देखो LC म निकाल होगे 2 से करोगे 2, 9, 14, 16, 32, 12, 24 9 तो नहीं जाता है इसको ऐसे लिख दो 2, 8, 16, 2, 12 9 नहीं जाता 2, 4, 8, 2, 3, 6 2, 2, 4, 3 आगया फिर से 2 से चल गया 2 ठीक है तो आगये यहां पर 9, 1, 3 तो यह चल दाएगा 3 से तो क्या दाएगा आपक पास फिर से 3 त्याम ना, 1, 3 एकम 3 फिर से 3, 1, 1, 1 तो आपके पास आगया इनको गुना करतो सबको 2, 2, 4, 4, 2, 8, 8, 2, 16, 16, 20, 32 और 3 त्याम नो तो 32 गुणा 9 कीतना का आपको आस 32 गुणा 9 आपको आपको आपका 288 288, 280 देखे दोस्तो, परंतु आपको बोला है smallest four-digit number ठीक है, smallest four-digit number तो दोस्तो यह है smallest number, जो इन तीनों का तीनों से divisible हो जाता है प्रंतु आपको बोला है smallest four digit number तो आप क्या करोगे अब देखो इसको ऐसे number से गुणा करो ठीक है यह option में देखो कि कौन सा number जैसे इससे दो से गुणा कर दो तो आपको से गुणा करके देखो से आठ चोगे 32 तो तीन आठ चोगे 32 तीन तीन चार दूनी आठ और नो दस ग्यारा तीन बचा था ना ग्यारा तो क्या ग्यारा सो बावन कितना ग्यारा सो बावन तो smallest नंबर आपको पतार लग गया जो अब four digit नंबर भी होगा वो इसके ही multiple में होगा कोई ना कोई नंबर ठीक है कोई ना कोई इसके multiple में ही होगा नंबर तो हमने क्या कर दिया गुणा करके देख लिया चार से गुणा चार से गुणा करने पर में गयारा सो बावन आ रहा है जो कि option में है c answer इसका अगला question lcf to number दिये है हमार पास बोला है कि एक नंबर ये है तो बताइए जो बचन नंबर वो कितना है तो इसका formula होता है करने का इसका formula क्या आता है hcf गुणा lcm एकल टू नंबर वन नंबर वन और इंटू नंबर टू ठीक है तो देखो इसमें क्या दिया है हमार पास hcf एक 220 असी दिया है 280 कर लो उसकी गुणा करने है hcf के ताथ formula के साब से तो 40 से गुणा कर दिये और product of two numbers तो पहले if one number is 70 एक नंबर तो 70 दिया है और एक नंबर कुछ ने दिया नहीं है तो हम उसको मान लेंगे x और की गुणा कर लें x के साथ अब क्या करोगे simple सा यह x में गुणा में है यह चल जाएगा divide में इसके 70 ठीक है तो क्या बचाएगा आप कास ही आ गया 0 से 0 कट गया साथ चौके ठाइस चार आ गया तो चौदा चौचो के 56 तो आगया आपको पास है कोशन नंबर 118 का आँसर आगया आपको पास है डी 56 सिंपल सा फॉर्मूला यह आ रखना एक स्टून निस्वा कोशन सिंपल प्रूफ करने को बोला है देखो 13 का स्केर माइनस 5 का स्केर 13 का स्केर कितना होता है 169 पता होना चाहिए 5 को आता है 25 इसका दिया है 3 2 इस तरीके से और उसके बाद दिया है हमर पास 6 का क्यूब तो 6 का क्यूब इसको इससी तरह लिखो इन्टू ए देखो इसनको माइनस करोगे तो आता है 144 3 बाई 2 6 की पावर 3 इन्टू ए अब 144 किसका स्केर होता है एक स्केर रूट होता है 12 का तो आप ऐसे लिख सकते हो 12 का स्केर 3 बाई 2 इस तरह के से अपने 12 को स्केर की फॉर्म में लिख दिया 6 3 इन्टू ए ठेखो कैसे था क्या था हमर पास 12 का स्केर 12 का स्केर 3 बाई 2 इन्टू 6 का Q इन्टू ए इस तरह के अब आप क्या कर सकते हो 12 है इसको ले लो भार तो यह अगर 2 गुणा 3 बाई 2 2 से 2 कट गया ठीक है यह exponential function के formula है यह simple से formula होता है पता होने चाहिए आपको 6 की power 3 इन्टू ए तो 12 की power के आपको पास 3 बच गई और is equal to में 6 की power 3 इन्टू ए ठीक है अब देखो क्या है 12 को आप कैसे लिख सकते हैं तोड़के 6 दूणी 12 इस तरह की power 3 6 की power 3 इन्टू ए ठीक है तो आपने कैसे लिखा 12 को 6 की power 2 का Q 3 is equal to 6 का Q 3 इन्टू ए तो 6 का Q 3 इन्टू 2 का Q 3 देखो ये गुणा में है तो ये डिवाइड में जाएगा इसके नीचे 6 की गुणा 3 is equal to A 6 का 3 6 से 3 कर जाएगी तो क्या बचके हैं 2 की 3 A की value की आगी 2 का Q होता है 8 तो A की value आगी 8 बहुत simple question था अपना फास से गरो आपको इतना simple करके दिया है मैंने आपको लग जाएगा पता है कि बहुत simple है ठीक है और practice करोगे तो बहुत जल्दी कर पाओगे इसको तो मैं तो हर एक step करके दे रहा हूं आपको 1 गुणा एक गुणा एक एक गुणा एक एक हमें एक सब कुछ एक सब का मालिक एक तो answer आगे आपका पास B तो दोस्तो कैसी लगी आपको वीडियो जुरूपता है हमारे चैनल को subscribe किजिए वीडियो को like किजिए अपने दोस्तों को share किजिए दोस्तो मिलते हैं अगली 13 गए दिए्यओ वीडियो कि अझा एक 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 किजिए आपको लाइगा ह well sin थेक वीडियो कि छोस्तों कि वीडियो प्को वीडियो.